तो उतरप्रदिश में इंवेस्टर समिट का आइजिन किया गया है यूप इंवेस्टर समिट का दूसरा दिन है लेकिन कितना फाइदा प्रदेश को इससे मिलने वाला है चर्चा के लिए हमाई साथ स्टूडिय में मौझूद है कि मिश्टा जी सर आपका बहुत-बहुत एकॉनमी और पॉलिटिक्स एक्सपर्ट है अच्छी समझ रखते हैं राजनीती में भी और एकॉनमिस्ट भी है तो अच्छा ग्यान है अच्छा अनुबव है आप से साहरा करेंगे उत्तर प्रदीश इन्वेस्टर समिट दूसरा दिन आज है पहले दिन हमने देखा चार लाख 28,000 करूर का M.O.U. जहां पर साइन किया गया है एक हजार से जादा M.O.U. साइन किया गया है मेरा सबसे पहले और सीधा सवाल अब आप से यह है किस सेक्टर को कितना लाव मिलेगा युवाओं को कितना फाइदा होगा क्या इससे बेरोजगारी कम होगी पनिससे आ कि मैंने आपको पहले हैं कि अगर उत्तरप्रदेश का अगर आप डिफेंट पैरंटर पर डिवीजन करें कि उत्तरप्रदेश कम किया क्या चीजे होनी चाहिए और आज के थाई में उत्तरप्रदेश की क्या-क्या जरूर्वरत है छाहे उसमें यृवाओं को Rोजगार मिल है तो उसका फायदा हर स्टेक होलडर को मिलता है सोचल इस्टेंडर भी लोगों का लिविंग स्टेंडर पर कैप्टा इंकम बढ़ता है खुशाली आती है अब कुश्चन यह है कि इन्हों ने बहुत अच्छे तरीके से जो जो नेचुरल डिसोर्सेज हैं जिसको यूज नह किया गया है जो उन्टैप्ट है इन्होंने दस कटेग्री में बाता है आपके दर्शकों के लिए मैं एक बार रिमाइंड करा देना चाहता हूं कि यह जो दस कटेग्रीज है बहुत ही अच्छे स्टेजिक वे में इन्होंने किया है सिवी लेशन अब देखे लोग पूसकत है कि ट्रेन की स्पीट को बढ़ाया जाया और सेकेंडली यह चीज किया जाया एविएशन को लगभग लगभग 40 45 ऐसे हवाई अड़े थे जो हवाई अड़े हैं बने हुए हैं लेकिन वह नॉन अपरेशनल है अब देखे इसका मतलब क्या निकलता है इसका मतलब भी निक करता हूँ अगर आप देखेंगे तो यूपी में 6.1 million passengers है जो aviation industry का यूज करते हैं जो फ्लाइट का यूज करते हैं इसके बावजूद भी इतने passengers इतने potential होने के बावजूद भी यूपी का जो यूपी एक least penetrated जो है स्टेट है इस मामले में 0.03 जो है पर कैपिटा एर टिप है और इंडिया का जो एवरेज है वह 0.04 है 0.3 जो है वह चाइना में है और USA में 2 है यह पर कैपिटा मैं aviation industry का आपको बता रहा हूं कि पर थाउजन पर पूरे ओवराल पॉपुलेशन पर कितने लोग फ्लाइट सर्विसेस का यूज करते हैं तो एविशन इंडस्ट्री की यह बात हो गई अब आप मेरे को आजाए आई टी इंडस्ट्री की अगर मैं बात करूं नोवेडा गाजिया अपने अपने हम है आई टी इंडस्ट्री के लिए क्या चीजे चाहिए यहाँ पे जो लाने के लिए यूप गवर्मेंट बहुत अच्छा इसमें प्रयास कर रही है बाकी लेबर फोर्स लैंड इन सब चीजों की और मार्केट आप अगर आई टी मैनुफेक्ट्रिंग के देखेंगे तो जहां पॉपलेशन ज्यादा है वही पे मुबाइल हैंडसेट की खपत जादा होगी वही पे लैपटॉप की खपत जाता होगी तो इन्वेस्टर्स के पॉइंट अब दू से अगर यह देखा जाए तो सबसे बढ़िया चीज यह है कि आपने मैट्रियल को बनाया और आपकी फैक्ट्री के बाहर ही पुरी की पुरी मार्केट और कंशुमर आपक तो थार्ड है एकोनोमिक कॉंट्रिबूशन में लेकिन पर कैपिटा इंकम अगर आप यूपी का देखेंगे तो यह हाफ आप देशनल है पैतालिस्ट्यालिस जार रुपय का आता है तो यह गैप क्यों है मैं इस चीज को समझाना चाहता हो और इसी गैप को ब्रिजब करन करने के लिए खतम करने के लिए यूपी गवर्मेंट अगर इनकी स्टेडी करें तो बहुत अच्छे लेवल पे माइक्रो और मैक्रो लेवल पे नहोंने सिंक्रोनाइज किया है डेरी इंडस्ट्री की बात करें सबसे जादा अगर आप यह जो पश्वे होती है पशों की सं जाए तो यूपी के साथ अगल बगल पांच्छा जो मोस्ट पॉपुलेटेड एरिया या स्टेट्स है आपके सब की मिल्क और डेरी इंडस्ट्री से रिलेटेड जो प्रोडक्ट या बाई प्रोडक्ट होते हैं मिल्क हो गया पनीर हो गया गी हो गया तो इसकी जरूरत त आप यह देखिए दिल्ली में आप दूद के दाम देखिए बढ़ते चले जा रहे हैं तो छह साथ स्टेट को तो यहीं से कबर किया जा सकता है क्योंकि इतने पशु यहां पर पढ़े हुए हैं देखिए टूरिज्जम आपने आप में हिस्टोरिकल डेकि आयोध्या रिलि अपना पहला उद्देश दिया था तो रिलिजियस और इसके साथ सथ मॉर्डन और हिस्टोरिकल टूरिजम भी तो टूरिजम इंडस्ट्री को भी अगर फोकस कर देंगे तो यह इंडस्ट्री ऐसी है कि जिसको आप बोल सकते हो कि इंवस्मेंट बहुत जादा नहीं होना ह है कि अवल फैसिलिटीज आपको देनी है मतलब पैटन के अगर शेतर में देखा जाए तो संभावना है बहुत जादा है अपार संभावना है यहां पर मैं आपको रूपना चाहूंगे बड़ी खबर दश्यकों को बता दे स्वीशिक बड़ी खबर आ रही है उस्वक की ब जाए गंटेरेंगे राष्ट्पती रामनात कोविंद दो पैर 3 बच कर 40 मिनट पर विशेश विमान से अम ओसी एरपोटद पहुँचेंगे महा महीं दस मिनट ऑब पर विश्राम करेंगे राष्ट पती रामनात कोविंद इसके बाद चार बज़े एरपोर्ट से IGP याने इंद्रा गांधी प्रतिष्ठान के लिए रवाना हो जाएंगे राश्टपती चार बज़ कर 20 मिनट पर इंद्रा गांधी प्रतिष्ठान पहुचेंगे राश्टपती ये पूरा कारिक्रम रहेगा ग्रे मंत्री राजनात सिंग महा महीं की आगवानी करेंगे अमोसे एलपोर्ट से शहीत पत होते हुए IGP जाएंगे राश्टपती रामनात कोविल्ट किस प्रकार तिबत में जो कनेक्टिविटी का इंफरस्ट्रक्टर बढ़ रहा है और इस कनेक्टिविटी इंफरस्ट्रक्टर के बढ़ने के साथ साथ किस तरह जो हमारे फेस आफ्स होते थे इनके साथ उसमें आक्रमकता बढ़ रही है जमुएन कश्मीर में पिछले साल आखिर तक तकरिबन स्थिती सुदर गई थी जैकिन जैसे ही वो स्थिती में संतूलन आया आपने देखा लाइन अफ कंट्रोल में किस प्रकार आग भड़काई जा रही है कहने कम पताचपरी ये है कि एक तरफ से तो हमारी देश की अपनी सुरक्षा की चुनौतिया है साथी साथ अंतराष्ट जो समुदा है वो चाती है कि भारत हिंद महासागर के सुरक्षा का प्रबंदग बने ये एक बहुत बड़ी जिमवारी है इसके लिए बहुत बड़ा कमिट्मेंट चाहिए हर एक लिहाद से तो हम समझते हैं कि ये जो डिफेंस कॉरिडर है इसमें इसका बड़ा कॉंट्रिबूशन रहेगा किसी भी देश की सैन्य शक्ती का अगर आप वर्णा पड़ देखें यानि स्पेक्ट्रम देखें उसके एक सिरे में तो युद्ध का मैदान है रंडभूमी है चाहे वो जल में हो चाहे स्थल में हो चाहे हवा में हो लेकिन उसका दूसरा जो सिरा है वो बहुत ही इंपॉर करते हैं पिछले महीने 18 तरीक को वो राजस्तान में सुख़ए 30 के ताकत का आज खुद अजमा रही थे हवाव में उड़ करके उसके अगले दिन उसके ठीक अगले दिन चिन्नाई में इसी प्लकार उद्योपदी से बात करके उनकी तरफ देख रही तो इस तरह पूरे दे देख रहे हैं पर परिनाम सिंप्लिफिकेशन और मेक टू तीन महीने के बीच उन्होंने ये प्रोग्राम एनाउंस किया आज उसके उपर एक फिल्म भी है प्लस सेक्री डिफेंस प्रोड़क्शन सा डॉक्टर अजे कुमार तकरिबन हर एक दिन कोई ना कोई मीटिंग ले अगर वो आजाए लगबख एक लाक क्रोड अवेलिबल है फॉर डिवलप्मेंट जो 21 मेक टू प्रोजेक्ट्स हैं उसमें लगबख 30,000 क्रोड हैं पिछले तीन साल में अगर आप देखें 154 कंट्रैक्ट साइन हुए हैं दो लाक 7,296 क्रोड के और DPP 2016 जिसमें सबसे ज्य लगबख 44,000 क्रोड इंडियन इंड़स्ट्रीज पे गया है और 83,000 क्रोड विदेशी इंड़स्री पे गया है तो यहाँ पर जो है यह जो असंतूलन है उसको जो है बदलना पड़ेगा और अगर यह असंतूलन को बदलना पड़े जाहिर है कि वो दियोग और प्रौदी क की टेक्नलोजी दोनों में हमें जोर देना पड़ेगा समय कम है डीपीपी 2016 के जितने भी प्रोविजन्स हैं हमारा दर्खवास्त है मंत्री जी से उन्हें जल्द से जल्द अमल करे आटोमाइटिकली दी प्रोसेस विल्मूव मैं बुंदेल खंड कोरिडॉर ये एक नया कोरिडॉर है जैसे हमने बताया एतिहासिक इसमें योद्याओ की गाता तो है लेकिन आज के अज के संधर में अगर इसको एक्स्पॉर्ट करना है तो हम समझते हैं इसमें इंपॉर्टन्ट है स्किल पे ध्यान देना और स्किल पे ध्यान देने के लिए S.I.D.M की तरफ से Society of Indian Defense Manufacturers की तरफ से कुछ होता है हम बहुत खुशी कुशी में आपके साथ चलेंगे इसके लावा जो incentives होते हैं कई राज्यों तो यह कैमिश्व जु लगाता है हमारे साथ बने हुए रहे हम चर्चा कर रहे कि आखिर उत्रप्रदीश को उत्रम प्रदीश कैसे बनाया जाएगा और जो निवेश किया जा रहा है क्या व वगका ही कारगर साबित होने वाला है बात हम रोजगार की कर रह एथे पलायन की और हैनलूम टेक्स्टाइल फिल्म और रिन्यूवल रोजगार क्रियेट कैसे होता है एक तो डिरेक्ट रोजगार होता है कि कोई फैक्टरी खुली उसमें कुछ लोगों को मिला ज्यादा तर लोग बाहर से आया या एक पर्टिकुलर रेशियो में बाहर से आया और बाकी वह कहां से करेंगी जो रा मेट्रियल है इसको कहां से गवह तो वह पूरा का पूरा एक्टिबूशन ऑफ एकोनोमी और दिस्टिबूशन ऑफ मनी और रिसोर्सेज डेडी इंडिस्ट्री से होगा तो यह सबसे ज़्यादा फैदा के लोकल लोगों का चाहिए वह अनपल हो इस मिलता है जो ऐसे गाइड बनते हैं होटल रेस्टोरेंट वगरा खोलते हैं एक बहुत इंपोर्टन चीज है और फोकस किया हुआ है इसमें जितना भी लेबर फोर्स वगरा लगता है वो सब लोकल लगता है में कोई बहुत दूर से काम करने के लिए नहीं आता है रिनीवल इनर्जी को अगर हम छोड़ भी दे रोजगार के मामले में फिल्म भी आप छोड़ दीजिए लेकिन हैंडलो मोर् टेक्स्टाइल नेक्स्ट ऐसा स्टेप है या ऐसा फोकस है जिसमें सारा का सारा लोकल जो व गंटे-पांच गंटे बुनते हैं और महींने के पांच अजार आट-जार रुपए कमा लेते हैं यह सेकेंड़ीं कम है इसके बात एग्रो एंड फूट प्रसेसिंग से फाइदा किसको होगा वहां के खिसानों को ही फाइदा होगा उनके आना आज उनके फल को उनकी सबज सब्सक्राइब करते हैं जिसमें मजबूरी में इनको लोकल आदमियों को रखना पड़ेगा रोजगार देना पड़ेगा और रोजगार अगर मिलेगा तो पलायन की जो समस्य वह अपना पी हुकम होनी शुरू हो जाएगी लोग पलायन करेंगे ही नहीं जब रोजगार खु कि यूपी डेवलप करेगा तो साथ में बिहार मद्यप्रदेश अलहाबाद का लगता है आपका देखें MP से पूरा यूपी का लगता है पांच्छा स्टेट से लगता है तो यह रिवर्स जो है माइग्रेशन की कंडिशन यहां पर आ जाएगी पांच सालों के बाद होगा यह कि दूसरे स्टेट के लोग भी यहां पर आमा शुरू कर देंगे तो जो अभी देखें पलायन एक जगह से दूसरी जगह वर्क फोर्स का जाना यह अपने आप में बहुत खर्चीला और टीडियस काम होता है आधा भी अगर तंखा मिलता है यूपी और बिहार वगरा अगल बगल के लोग जो बाहर गये हैं माल लीजिए अगर पचीस जार रुपय कोई महीने कमाता है उससे बेटर लाइफ स्टाइल उसका उसके घर में अगर रोजगार मिल जाए घर के अगल बगल मिल जाए पचीस देखें लिविंग कॉस्ट बहुत कम हो जाती है उनको र सब्सक्राइब के लिवर्स माइग्रेशन का कॉंसेप्ट यहां पर लागू हो जाएगा आफ्टर फाइफ यह अगर इन्होंने सक्सेस्फुली लांच कर दिया बिल्कुल उसके लिए सक्सेस्फुल होना जरूरी होगा इसके लिए इंतजार तो जरूर करना पड़ेगा कि उत्तर प्रदीश में सोशल क्लाइमेट क्या पॉजिटिव है इन्वेस्टमेंट के लिए एक एहम सवाल है इसके लावा जिस तरीके से काजगंच दंगा हुआ था जो हिंसा भड़की थी ऐसे अगर हिंसा होंगी तो निवेशब दरेगा प्रदीश में आने से इसको आपक अच्छा है बहुत ल Calvin Heremanme यह एक चौटे दूसरे दूसरे स्टेटों में समिल्मनाट वगगरा में मैं मैं एक गवा अवन झाके मैं मैंने विजिट ả ता और यह मेरी होबिए हिए कि होगार के Соš्वल क्लाइमेट और कुल्चर को ऑच्छिय करना तो सोस्वाइमेट इंड को कभी कोई टार्गेट नहीं करता है रेर छुट-पुट गतना है इतनी बड़ी पॉपुलेशन है वह हर जगा होती है हर स्टेट में इवन युएसे में भी गुन शुटिंग होती है जो कि सबसे डेवलब माना जाता है ऐसा कौन सा कंट्री है जहां पर ऐसी मिस हैपनिंग होती है मैं इसको टेकन ऐसे ग्रंटेट नहीं लेता हूं मेरे करने का मतलब यह नहीं कि हाँ जी चलो कुछ तो होगा इसको एक्सेट करो यहां पे भी मोधी योगी जी ने जीरो टॉल्रेंस का उन्होंने कॉंसेट रखा हुआ है आप देखो कहीं उस पर अब काम भी हो रह प्रदान मंत्री जी ने डिजिटल क्लिरेंस सिस्टम चालू किया कहीं भी पूरे सिंगल विंडो कंसेट तो है मगर हूंन इंटरफेस के बिना टाइम बाउंट तरीके से ऐसा फ्रेमवर्क जिसमें कि आप बटन दबाईए और क्लिरेंस लीजे और टाइम माउंट में नहो तो सीधा मुख्य मंत्री मॉनिटर करेंगे ऐसा फ्रेमवर्क आपको हिंदुस्तान में कहीं नहीं मिलेगा प्रदान मंत्री जी ने कल उसका उधाटन किया I can tell you ease of doing business में UP would be the best state in the country मैं आप से जितने निवेशक हैं केवल इतना अनुरोध करना चाहूंगा डिटेल में बाद में बता हूंगा बहुत ज़्यादा समय मेरे पास नहीं है Please come invest in UP, we would provide you land, we would provide you facilities, we would provide you the kind of incentives that you will not get anywhere, thank you बहुत बहुत ज़्याद हमारी बीच में अविस्थापना एवं ओध्योगी विकास आयोग उतापड़े सरकार डॉक्टर अनुर्चन पांडे जी अपने उत्बोधन से हम सभी को आंगित कर रहे थे उत्बोधन की इसी कड़ी की साथ जैसे कि हम सभी जानते हैं 18 जन्वरी सन 2018 को रक्षा मंत्री मानेनिया हमारी शीमती निर्मला सीतारमन जी ने एक नए यूजना लांच की थी जिस यूजना का नाम मेक टू रिवाइज प्रोसेसर यहम सभी जानते हैं जिसके तहत बहुत आसान हो गया इंडूस्ट्री रवाड़ा डिफेंस के शेत में निवेश करना वैसाई डिफेंस फोर्सेस के लिए समान बनाए और अपने देश को आगे बढ़ाएं यह नॉस्मेंट सिर्फ परियोजना ही नहीं रह गई बलकि सरकार को 21 प्रोजेक्ट को उत्गोशना एप्रूवल देकर इंडूस्ट्री को बढ़नानी के लिए आम मंत्रित किया गया बहुत बड़ा सरहानी कदम और अब यह व्यासाई क्यों के लिए एक सुनहरा आवसर है इस शेत्र में निवेश करने का भी और दूसरी तरब हमारे देश की सुरक्षा करने का बीड़ा उठाने का तो आईए इस विशे पर आधारी एक छोटी सी लगू फिल्म हम देखते हैं हमारे इस विशे के लिए एक बहुत जोर्दार तालिया इस कदम के लिए इस वि Guillprise लenders on the path to become that nation with its vision for make in India encouraging local manufacturing and employment for economic empowerment and the Ministry of Defence, Government of India is fully committed to boost MAKE in India by taking it to the next level, as it has amended the existing MAKE procedure in Defence Procurement Procedure 2016 to devise a new MAKE-2 procedure, whose revised proposal was launched on January 18, 2018. Inviting participations from the industry's private players, that includes start-ups, MSMEs and individuals, who are now eligible to propose the Indigenous designs, developing, manufacturing and supply of the Defence Equipment prototypes. This is a move towards facilitating minimal documentation requirements, shorter timelines for various processes and easy eligibility criteria. Also, limiting the role of government to facilitation and hand-holding of development agencies. Only speeding up the process, the MAKE-2 procedure states features like, no limit to the number of industry players who may show interest and offer prototype, assurance of the order after RFP is issued, request for proposal, constitution of project facilitation team to ease the process of development agencies, 50% reduction in the total time from in-principle approval, to placing of order, projects involving developmental cost of less than 30 million will be reserved for MSMEs. Hence, this will attract more MSMEs in Defence Prototype Manufacturing, resulting in more employment opportunities. Overall, 21 projects are approved under the new MAKE-2 procedure in January 2018. Now open for investments, the list contains 8 projects of Army, 4 projects of Air Force and 9 projects of Navy, which include variety of ammunitions from small-caliber ammunition 5.56, 7.62 mm to large-caliber ammunition, 125 mm for tanks. Variety of fuses for ammunition, aerial bombs, rockets such as direct action. So, Bhadaraj Jernatah Party, Lakshmikandh Wajpani, Hrash Paraj Pajra, Hrash Paraj, hovare saj jamur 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 hovare saj jamur. Lakshmikandh Jis Torikaj, Jis Torikaj, Jis Torikaj, U.P Investor Sumit, 2 Dhin ka yeh pura a io-janaar, pahali di n. hum ne dèkha, kitna bada, kitna bada voh akra hai, jis par MOU sign kiya gya hai, kya aapko lagtatah hai, kya aapko lagtatah hai, अच्छे दिन आजाएंगी पहली इन्वेस्टर समिट है जिसमें भारत के परधान मंतरी के इत्थारे मंतरी विदेशी राजनाइक तक उपस्तित हुएं जिए पहली किसी इन्वेस्टर समिट के मुकाबले ये इन्वेस्टर समिट सथ प्रतिशन सफलता प्राप्त करेंगी पचास लाख रोजगार अगले पांस साल में सरजित होने हैं अगर इसको राजनीती के तोर पर देखा जाए क्या 2019 के तैयारी कह सकते हैं से राजनीत जिने देख रही है उदेखे हम तो सबका साथ सबका विकास और मानवी आधार पर काम कर रहे हैं एक बात अगर मैं आपसे पूछू बैंक फाइनेंस करता है एक लाख रुपए का रिंड पर पूछता है कि इससे रोजगार एक रोजगार कम सरजित होगा या नहीं होगा चार लाख अच्छाजार करोण रुपए का जब MOU साइन हुआ है ज़रे लक्षमिकान जी कर रहे है कि रोजगार भी आएगा प्रदेश में और विकास भी अब हो रहा है आपको नजर आरहा है कि विकास जुम्ला है जुम्ला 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 मैं गिनाता हूँ मानने मोद्धी सब इवेंट मैंटमेंट है इकली इनमेस्टेमट नेये वेंट है। अप्टे काम ने हो जकता हुझत है। इनकी प्रेंग इनकी प्रानिंग में आपको क्या कमजोरी стен है। पॉलिटिकल व्यूचा बीक्ति आजए काहता है? तो अगार तीन से ले करके अब तक सर पास्ट छोड़ दीजिए सर कल से बात करिए पास्ट में पास्ट में कॉंग्रेस बीजेपी फेल हो गई सब फेल हो गए मैं मांनता हूं कल के प्लान में आप बताईए क्या कमी नजर आ रही है कि ये फीचर में फेल होगा अकिले जी सवाल यही है कि 46 कहर कि लिएवर लगा है किया तुम्हाम अधा निवेश करें वो अपको जुमला लग रहा है सुनोगर पे बात करता हूं मैं भाच पाइनी हैं जूट बोलता हूं सुनो पहले जे आपको पता है ना और इन आथो समिटों में इंडती नहीं एक सो चईबाएस अवाजिना करोड़का ये उसाइंड किया एक सो चईबाइस लाख करोड़का का कईये तो प्रक्ने पशा दूम जे और थीहतार रजा डोसो और अरफिस करिया लगने का जी, 6% भी नहीं लगे हैं अभी तत, 6% ये इन्हीं के सरकार ही आकड़े हैं, BJP के सरकेंद्रे और प्रदेश गुजरात की सरकार के, जी, हवामनबाप नहीं करता, जी, और सुन लो आप, ये फैक्टी लगाएंगे, मेगा फूट पार्क अमेठी से ये बंकरा दिये, जी, अ die नहीं पर्देश परनरिय लगाएंगे, ये बनकरा दिया, ये, ये जो ये जो बंती हुए चोट पर्देश के सरकार कर दिया, आपको पता है, यी, ये tyreर दो अ भी लगाएंगे, यह पोई पहल नहीं है, सुनिये प्लीज, प्लीज, पहल को 2003 से गुजरात में भी हो दही नहीं है, यह सरकार से रोज भी इवेंट करती है, ताम बस इसका नहीं है, मैं अधार पर बात करता हूँ, हावा हाई जुम्रेबाजी नहीं करता, मनिया को किना है, कहिए ब्रेक अप एक अवन्साइब करता बसाथ करता है, मुझा एक रहाँ टेख कैना नहीं है, क्या आप सेहमत है, यह कि अधान बात बात बनाजी हो रहा हुए हुर, यह जुम्लेबाजी और ढ़ाए हुरा है, यह गाने प्लानिंग है, तू आप इनकी जो प्लानिंग है, क्यू उतर्प्र में यह चीज सक्सेस होगा हो सकता है इसके पहले इसके पहले सारी कॉंग्रेस बीजेपी सपा सबकी सरकार थी डेफलमेंट हुआ की नहीं हुआ लेकिन यह जो प्लान है यह इनकी एक राजनेतिक मजबूरी भी है मैं आपको बता दूँ और आर्थिक जरूरत भी है अगर देश को आगे बढ़ाना है तो मुझे लगता है कि जो इन्होंने पूरी प्लानिंग किये जिस हिसाब से यह सिंस अन्होंने बनकराई कि जर देखें मैं आपको एक चीज ने बहुत सारी चीजे अर पार्टी के ऊपर है अगर मेंट यूपी में सबसे ज़्यादा सब्से ज़्यादा सरकार को आए कॉंग्रेस की रही है दो कंहित क्या तदि क्यों हुआ है जापान नंगें नने दyए चाहिग के ददी है जापान नहीं से फंद आप उंहे सच करना तहहु है वैसे इतनों कहा लागना ओने का उस्ते काम च्राव evident सवाल यह है क्या यूपी में इतना पुटेंसिया रिफर्ट किया गया तरह कि अपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और यह चर्चाम कर रहे हैं इसमें कहीं न कहीं विपाक्ष अगर मुद्दा इसको उचालने की जिए इस पर सवाल खड़े करने के सहयो करेगा तो यह और बेटर तरीके से अपला कर पाएंगे और बेटर तरीके से जए जो इंपलीमेंट है वो हो पाएगा और कर आएंगा दो कि त मैं यह कर रहे है कि ने सुमेट में तुमांप जो निवेश रखाए है जो रिवेश कि हैं उसे क्या कुछ वाइदा प्रदीश को का रोजगार कि इतना स्रिजित होगा साती साथ पलायन कैसे रुकेगा तमाम चीदों पराजमने चर्चा के और लगातार उत्तर प्रदेश इंवेस्टर समिट से जुड़ी पलपल की अपडेट आप तक पहुचाते रहेंगे लेकिन फिरहाल इस बुलेटिन में इस चर्चा में रहेता है कि म झाल झाल